नमस्कार मान पूर्णा फूड एक्स्प्रेस चेडल में आपका सागत है आज हम नास्ते में मैथी का इस्टप पराठा और साथ पे लौजी बनाना सीखें वो भी पांच पूर्ट में आएए आप भी हमारी साथ बनाना सीखें ये आटे को ले लिया है उसमें नमक डाल दिया मैथी को अच्छे से वास करके बारी काट लिये और मैथी को आटे में अच्छे से मिला लेंगे मिला के बढ़िया सब आटा गून देंगे सोफ डो बनाएगी आटे का पराठी का बढ़िया जिसमें हमारे पराठी फटेना और बढ़िया बने अच्छे से क्योंकि मैंने मैंने उसमें स्ट्रफी करनी है अलू भड़ना उसको अगर आप कड़ा माड़ेगी तो फटे फटेगा आपका पराठा अच्छे से नी बनेगा सॉफ डो बनाएगी आटे का बढ़िया देको मेरा डो इता अच्छे से तैयार हो गया है और आलू भी मैस करके मैंने रख लिया है चार आलू इसमें नमाग मिर्चा थोड़ा सजीरा डालके रखा है और कैस में मैंने तवा रख दिया है तो मेरा गरम हो रहा है और एक्तम लौंजी भी बन रही है मेरी टमाटर की वड़िया टमाटर की लौंजी बनाना बढ़ा ही आसारे है बड़ी जल्दी बन जाती है एक मेरे में आलू को पराटा मारा बनना शुरू हो गया है मैथी का मैथी का कैसे आराम से बिल आए आराम से बिल जाता है अब इसमें स्ट्र करके बड़े आराम से मत दिया हलकी हलकी हातों से बोरे आराम से बिल जाता में हैं अच्छे से अ कि le 데UM कि से हटो द लकाई हलकी हातों से बनाजए आराम से बिल जाता है का तवा मेड़ा गारव मूगया कि आरांज पिल्कुल भी नहीं फटा देखो कितना अच्छा बन जाता है अगर अगर बड़ा सोफ्ट से लगाए तो बड़े अच्छा बन जाता है कि अगर अगर दूसरे पराठा की तैयारी शुरू हो गई है वह भी वेलना सुरू हो गया है तो जोगी नास्ती बन रहा है तो तेजी बहुत है जल्दी से बना के देना है नास्ता है उसके नास्ती का टाहिए दोनों काम चल रहे हैं उपर भी से रहा है नीचे भी बिल रहा है नीचे वाला बिल रहा है उपर वाला शीक रहा है उसे पहलते जाए बड़े अच्छे से देखो बिलकुल भी नहीं फट रहा है जारा से भी नहीं है बहुत अच्छे सी बन रहा है बड़ा ही जिए बस देशी की कट चमच मिलेंके आरम से पूर पराड़े पसे लाते जाए बस एक तरफ लगाए पलटकर दूसे तरफ भी ल पराठा से कि दुआ तो निकलता है गी में कुछ जान नहीं निकलता है कैसे निकल रहेगी दुआ अब बड़े से दिजा चीची खुष भूरी है बड़े सुन्धी सुन्धी अब आने का मन कर रहा होगा पराठा देकर तो दुश्वाएं क्या जाइब तया रोरी मेरी तरफ चाइब बन रहे यह देस पर आटशी के तयार है तो बड़े कैसे सब्सक्राइब गुलावी अच्छा अ अ अ प्राठा सिट जो है दूस्तर प्राठा तहां पे डिल रहे हैं आस्टे की तैयारी होड़ी प्लेट की तैयारी हो जागी लगाती है वह प्रवाला सिक रहा है साथ साथ मैंने लॉंजी भी बटा ली थी टमाटर की लॉंजी तैयार है मेरा नास्ता चाय भी तैयार है चाट टमाटर मैंने ग्रैंडर में पीस लिए और फ्राइपर में थोड़ा सा एक चमच घी डाला है सौफ जीरा डाटके और टमाटर का पेश्ट डाल दिया उसमें सफिद नमाग काला नमाग डाल दिया है थोड़ा सा गोड़ डालें इस वाद के लिए आप सक्कर भी डाल सकते सकते हैं आपको अगर शक्कर पसंदो यहने टमाटर गोड़ डाल रहा है आज बस पिसा हुआ पड़े जल्दी वाजी तयार हो जाती है एक मिनट में लाजी तयार हो जाती है पराटे के साथ कोई क्लीविक तब फास्ट कितने एक मिनट में जाती है थोड़ा से करम शाल डालेंगे इसमें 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 कर गिये पहुंजी तही है आपको पसंदा आपी बनाइगे आपको पसंदा आपी बनाइगे